जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपने यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीस से कि पद्मावत किस भाषा में लिखा गया है, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का आंसर क्या होगा? पद्मावत किस भाषा में लिखा गया है ये बताना है, ब्रज, अवधि, मैथिली या अपभ्रंश। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका अवधि। अवधि यानी कि विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है पद्मावत के अनुच्छेदों का नाम है। तो अनुच्छेदों का नाम क्या है पद्मावत के, ये बताना है, सर्ग, खंड, कांड या अंक। तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस का आपका जो सही आंसर होगा, सैंतीस का क्या होगा सही आंसर बताना है आपके लिए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और इसका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर राइट आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि खंड। खंड कहते हैं, खंड नाम है इनका, तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस आपका यहाँ पर दिया गया है। देखिए ये है क्वेश्चन नंबर अड़तीस कि पद्मावत में रत्नसेन किसका प्रतीक है? किसका प्रतीक है रत्नसेन? मन, अहंकार, बुद्धि या हृदय। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस है और महत्वपूर्ण है। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य करते जाएंगे यहाँ पर। और क्वेश्चन नंबर है अड़तीस, अड़तीस का सही आंसर आपका जो रत्नसेन है, ये पद्मावत में रत्नसेन ये किसके प्रतीक है, तो आपका सही आंसर है ये मन का प्रतीक है, मन का प्रतीक है। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। पद्मावत में पद्मिनी प्रतीक है, ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर उनतालीस में। पद्मावत में पद्म जो पद्मिनी है ये प्रतीक है साधक का, परम सत्ता की, शैतान की या प्रकृति की। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आपका यहाँ पर जो सही आंसर है उनतालीस का वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर उनतालीस का विकल्प नंबर सी यानी कि परम सत्ता की। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है, परम सत्ता की आपका राइट आंसर है। ये आपका पीजीटी में पूछा गया है, पद्मावत में पद्मिनी जो प्रतीक है यह परम सत्ता की है। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या पूछा गया है, देखिए इनमें से कौन सी कृति जायसी की अक्षय कीर्ति के आधार पर रची गई है? पद्मावत, अखरावत, आखिरी कलाम या उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर बताना है। चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं और चालीस का जो सही आंसर है <coughs> वह बताना है, तो बिल्कुल सही आंसर है जायसी। देखिए इनमें से जायसी की कृति अक्षय कीर्ति के आधार पर रची गई है, तो वह कौन सी कृति है, तो वह है आपकी पद्मावत। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है पद्मावत। पीजीटी परीक्षा दो हज़ार पंद्रह में क्वेश्चन पूछा गया था आपका। क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या पूछा है, पद्मावत को समासोक्ति किसने कहा है? तो पद्मावत को समासोक्ति जो कहा है यह गणपति चंद्र गुप्त या माता प्रसाद गुप्त या आचार्य रामचंद्र शुक्ल या रामकुमार वर्मा। तो इकतालीस का सही आंसर बताना है।
इकतालीस का सही आंसर क्या होगा? 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर है, क्या है राइट आंसर? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। पद्मावत को समासोक्ति जो है किसने कहा है? तो रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर बयालीस यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर बयालीस ये है कि छार उठाए लीन एक मुट्ठी, दीन उड़ाई पृथ्वी झूठी, यह पंक्ति किस ग्रंथ से ली गई है? क्वेश्चन नंबर बयालीस का आंसर बताइए। पद्मावत, आखिरी कलाम, चंदायन या रामचरितमानस। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का आंसर बताना है, ये पंक्ति जो है किस ग्रंथ से ली गई है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। 2018 में एलटी ग्रेड में क्वेश्चन पूछा था और पद्मावत आपका यहाँ पर सही आंसर है, पद्मावत से ये पंक्ति ली गई है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस क्या पूछा गया है आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस कवि ने सिर्फ अवधी भाषा में ही रचना की है? देखिए इन्होंने जो है जो रचना की है सिर्फ अवधी भाषा में ही की है, कबीर, तुलसी, सूरदास या जायसी। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का आंसर बताना है। तैंतालीस का राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? तो आपका यहाँ पर तैंतालीस का सही आंसर है आपका डी, यानी कि जायसी आपका यहाँ पर सही आंसर है। जायसी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। चित्रावली किसकी रचना है? चित्रावली देखिए, ये जो चित्रावली आपसे पूछा है, ये चित्रावली रचना किसकी है? उस्मान या कासिम शाह, शेख नबी या नूर मोहम्मद। तो क्वेश्चन नंबर चवालीस का सही आंसर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और चवालीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर चवालीस का विकल्प नंबर एक, यानी कि उस्मान। बिल्कुल सही, उस्मान आपका सही आंसर है। उस्मान चित्रावली के रचनाकार उस्मान है और उन्होंने इसकी जो रचना की थी 1613 ईस्वी में की थी। और ये जो है गाजीपुर के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? गाजीपुर के। कौन? उस्मान। क्वेश्चन नंबर आपसे पैंतालीस क्या पूछा गया है? देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, हिंदू मग पर पावन राख्यो का जो बहुत हिंदू भाख्यो, यह उक्ति किस रचना और रचनाकार से संबंधित है? देखिए रचना और रचनाकार से संबंधित, तो नूर मोहम्मद इंद्रावती या उस्मान चित्रावली, नूर मोहम्मद अनुराग बांसुरी, कासिम शाह हंस जवाहिर। तो वो किस रचना और रचनाकार से संबंधित यह आपकी उक्ति है? तो क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर सी, नूर मोहम्मद अनुराग बांसुरी। नूर मोहम्मद अनुराग बांसुरी आपका यहाँ पर जो सी है वह राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पैंतालीस क्या दिया, पैंतालीस हो गया, छियालीस क्या दिया गया है तो वह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखिए, क्वेश्चन नंबर छियालीस आपसे पूछा है, हिंदी भाषा में रचना करने पर किस सूफी कवि को मुसलमानों का उपालंभ सुनने को मिला था? तो वह कौन से सूफी कवि हैं जिन्हों जिनको हिंदी भाषा में रचना करने पर इनको मुसलमानों का उपालंभ सुनने को मिला था? जायसी, शेख नबी, उस्मान या नूर मोहम्मद को? तो क्वेश्चन नंबर छियालीस का आंसर बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, आपके जो क्वेश्चन है किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछे गए, ये आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आपका यहाँ पर छियालीस का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि नूर मोहम्मद। नूर मोहम्मद आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, नूर मोहम्मद आपका राइट आंसर यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर आपका सैंतालीस यहाँ पर पूछा गया है, सूफी काव्य परंपरा का परंपरा एक ग्रंथ है इंद्रावती, इसके रचनाकार कौन है? तो सूफी काव्य परंपरा का एक ग्रंथ है इंद्रावती और इसके जो ए, मतलब रचनाकार हैं जायसी हैं, मंझन है, कासिम शाह हैं या नूर मोहम्मद हैं। तो सैंतालीस का आपका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा? सैंतालीस का राइट आंसर, तो बिल्कुल सही सैंतालीस का आपका डी राइट आंसर है नूर मोहम्मद। नूर मोहम्मद आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर होगा, डी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर देखिए राम भक्ति काव्य से संबंधित यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि स्वामी अग्रदास किस धारा काव्य धारा के कवि हैं? तो क्वेश्चन नंबर आपका फर्स्ट है, यहाँ पर राम भक्ति काव्य धारा से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, स्वामी अग्रदास किस काव्य धारा के कवि हैं? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर है एक और इसका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका सी यानी कि राम भक्ति काव्यधारा। राम भक्ति काव्यधारा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। 2015 में प्रवक्ता परीक्षा में एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है गोस्वामी जी के पिता का नाम था, तो यहाँ पर आपके लिए बताना है पीजीटी में ये क्वेश्चन आपका 2011 में पूछा गया कि गोस्वामी जी के पिता का नाम था गंगाराम या देवता दीन या आत्माराम या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर दो का आपका जो सही आंसर है वह है आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो का विकल्प नंबर बी यानी कि आत्माराम आपका यहाँ पर सही आंसर है, Atmaram right answer. Question number तीन क्या पूछा है, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सोसत होए, यह पंक्ति इनमें से किस कवि की है? प्राणचंद्र चौहान, नरोत्तम दास, नाभादास या रहीम। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर तीन का वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर, गोद लिए हुलसी प्रे तुलसी सो सुत होए, यह पंक्ति है किसकी? रहीम। विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर चार आपका यहाँ पर डबल हो गया है, तो यहाँ पर आपका रहीम यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच आपका ये रहा। क्वेश्चन नंबर पाँच, तुलसी की भक्ति का स्वरूप क्या था? दास्य था, वात्सल्य था, सख्य या मात्र? तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है आपसे। चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं। 2011 में एक टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है, तुलसी की भक्ति का स्वरूप जो था वह था दास्य। कौन सा था? दास्य। आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छह पूछा है, अवधि भाषा के सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य का नाम बताना है। अवधि भाषा की बताना है आपके लिए, अवधि भाषा की। तो पद्मावत है, मृगावती है, मधुमालती या रामचरितमानस। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छः जो है वह क्या होगा? क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। अवधि भाषा के सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य का नाम है वह है आपका रामचरितमानस। कौन सा है? रामचरितमानस। विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर है। देखिए अवधि भाषा का लोकप्रिय महाकाव्य है, रामकथा पर आधारित है, जिसकी रचना काशी, चित्रकूट, अयोध्या में हुई है। ये आपके लिए, और इसकी रचना तुलसीदास जी ने की है, तो ये तो आपके लिए पता होगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर सात क्या पूछा है, रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई है? राजस्थानी में, अवधि में, भोजपुरी में या ब्रज भाषा में। क्वेश्चन नंबर सात है और सात का राइट आंसर आपका क्या होगा? रामचरितमानस जो है आपके लिए बताना है किस भाषा में लिखी गई है, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि अवधि भाषा में। अवधि भाषा में लिखी गई है और इसमें सात कांड हैं। रामचरितमानस में कितने कांड हैं अगर पूछा जाए तो इसमें सात कांड हैं। कौन कौन से? बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये इसमें सात कांड हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आठ क्या पूछा गया है, रामकथा पर आधारित तुलसीदास के महाकाव्य का नाम क्या है? रामकथा पर आधारित तुलसीदास के महाकाव्य का नाम क्या है? भारत मिलाप या रामरक्षा स्त्रोत, रामचरितमानस या रामचंद्रिका। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आठ पूछा गया है और आठ का सही आंसर है आपका यहाँ पर रामचरितमानस। ये रामकथा पर आधारित तुलसीदास के महाकाव्य का नाम है क्या है? रामचरितमानस आपका सही आंसर है। रामचरितमानस की जो भाषा है ये अब भी आपने यहाँ पर पढ़ा था कि अवधि भाषा है। ये क्वेश्चन डबल हो चुका है, तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है पिछली परीक्षा में। क्वेश्चन नंबर बारह आपसे क्या पूछ, सॉरी क्वेश्चन नंबर दस है अपना यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर दस पूछा है, गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस संवत में की है? देखिए संवत में आपके लिए बताना है तो किस संवत में की थी गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना? चार विकल्प दिए गए हैं और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर दस का वह विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, संबल संवत सोलह सौ इकतीस आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर ग्यारह दिया है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? अब भी बताया था यहाँ पर कितने कांड हैं बताइए, पंद्रह हैं, सात हैं, दस हैं या आठ हैं? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर बताना है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि सात कांड हैं। कितने कांड हैं? सात कांड हैं, बिल्कुल सही। ये आपका यहाँ पर फिर से क्वेश्चन डबल हो गया, रामचरितमानस में कितने कांड हैं? तो सात कांड आपका राइट आंसर है। रामचरितमानस में यहाँ पर आपसे पूछा है क्वेश्चन नंबर तेरह, रामचरितमानस में बीभत्स रस का प्रयोग किन कांडों में मिलता है? तो वह कांड बताना है, वह कौन से कांड है। पीजीटी में ये 2015 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इस रस का प्रयोग किन कांडों में मिलता है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर आप बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका सही आंसर होगा तेरह का अरण्य कांड और लंका कांड आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौदह क्या पूछा गया है कि इनमें से कौन सा महाकाव्य अवधि में लिखा गया है? अवधि में लिखा गया है तो प्रिय प्रवास, साकेत, रामचरितमानस या रामचंद्रिका। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? इनमें से कौन सा महाकाव्य अवधि में लिखा गया है? अवधि में प्रिय प्रवास, रामचरितमानस, साकेत या रामचंद्रिका। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर रामचरितमानस आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। रामचरितमानस जो है अवधि में लिखा गया है और ये क्या है? महाकाव्य है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है। और आपका यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या पूछा गया है वह देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका ये रहा कि यहाँ पर देख लेते हैं ये आपका कि अर्थ ना धर्म ना काम रुचि गति ना चहुँ निर्वाण, जन्म जन्म रति राम पद एह बरदानु ना आन। रामचरितमानस में यह आकांक्षा निम्नलिखित में से किसकी है? भरत, सुग्रीव, सबरी या हनुमान। तो ये आकांक्षा है और किसकी है ये आकांक्षा रामचरितमानस में यह आकांक्षा निम्नलिखित में से किसकी है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक भरत आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। ये आपका जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर यहाँ पर है। अवधि और ब्रजभाषा दोनों में रचना करने वाले कवि कौन हैं? सूरदास हैं, घनानंद, तुलसीदास या उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? चार विकल्प दिए गए हैं। अवधि और ब्रज भाषा दोनों में रचना करने वाले कवि पूछा है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा तुलसीदास। क्या है राइट आंसर? तुलसीदास आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अवधि और ब्रजभाषा दोनों में रचना करने वाले कवि गोस्वामी तुलसीदास हैं और इन्हें हिंदी का जातीय कवि कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना है, हिंदी का जातीय कवि किसको कहा जाता है? गोस्वामी तुलसीदास जी को। क्वेश्चन आपका यहाँ पर सत्रह पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? रामचंद्रिका, गीतावली, कवितावली या विनय पत्रिका। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सत्रह है और सत्रह का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह क्या होगा? यहाँ पर आपके लिए रामचरित सॉरी जो तुलसीदास है इनकी रचना नहीं है पूछा है, तो आपका रामचंद्रिका राइट आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अठारह पूछा है, इनमें से कौन सी रचना जो है तुलसीदास की नहीं है? यहाँ पर भी आपसे पूछा है तो बताइए, रामचरित मानस, गीतावली, कवितावली या साकेत। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर है, ये आपका जो क्वेश्चन है ये पूछा गया क्वेश्चन है, कब पूछा गया था? दो हज़ार ग्यारह में।
तो क्या है इसका सही आंसर? बिल्कुल सही आपका यहाँ पर राइट आंसर विकल्प नंबर डी साकेत आपका राइट आंसर है। भक्ति काल के किस कवि को जातीय कवि कहा जाता है? अब भी बताया था जातीय कवि जो कहा जाता है सूरदास, नाभादास, तुलसीदास, नंददास। तो उन्नीस का आपका सही आंसर है जातीय कवि कहा जाता है किसको कहा जाता है? तुलसीदास आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही तुलसीदास आपका सही आंसर। वैराग्य संदीपनी किसकी रचना है? ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर बीस में बताना है और बीस का आपका जो सही आंसर है वह कमेंट में जल्दी से बता दिए। तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास या नंददास। क्वेश्चन नंबर बीस है, महत्वपूर्ण है और वैराग्य संदीपनी किस कवि की रचना है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि तुलसीदास आपका सही आंसर है। तो इस प्रकार अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।